कहते हैं आंखें दिल का आईना होती हैं, क्योंकि दिल के एहसास को बयां करने का काम वो बखूबी निभाती हैं और उन आंखों को सुंदर बनाने का काम पलकें करती हैं। कई लड़कियों की पलकें नैचुरली बड़ी होती हैं, लेकिन कुछ मार्केट से मिलने वाली नकली पलकों का इस्तेमाल करती हैं। लेकिन नकली पलकों में वो बात कहाँ जो कुदरती पलकों में होती है। चलिए आपको घरेलू ऐसे उपाय बताते हैं जिससे आप अपनी पलकों को नैचुरली घनी और बड़ी बना सकती हैं। अरंडी का तेल। अरंडी के तेल के 2 चम्मच कटोरी में डालकर गुनगुना कर लें। तेल को हल्का ठंडा करके पलकों पर लगाएं। तेल में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट रोम को विकसित करके पलकों को बड़ा और घना बनाती है। Vitamin E capsule. Capsule में से जेल को निकालकर Castor Oil में मिला लें। इसको पलकों पर लगाएं। इससे पलकें मजबूत और घनी होगी। Aloe vera gel. Aloe vera gel में विटामिन ई और फैटी एसिड मौजूद होता है, इसलिए आप मस्कारा ब्रश की मदद से अपनी पलकों पर एलोवेरा जेल लगाएं और रात भर ऐसा ही लगे रहने दें। Petroleum jelly. Petroleum jelly को पलकों पर उंगलियों की मदद से लगाएं। ऊपरी और निचली पलकों पर अच्छे से लगाएं। इससे भी पलकों की ग्रोथ बढ़ती है। बादाम का तेल। बादाम के तेल में विटामिन डी और विटामिन ई होता है, जो नेचुरल मॉइस्चराइजर के रूप में काम करता है। रात को सोने से पहले गुनगुना बादाम तेल पलकों पर लगाएं और सुबह साफ पानी से धो लें। तो ये कुछ ऐसे घरेलू उपाय हैं जिसके इस्तेमाल से आपकी पलकें ना सिर्फ घनी होंगी बल्कि आपकी खूबसूरत आंखों में भी चार चांद लगा देंगी। इस स्टोरी को लेकर आप अपना फीडबैक हमारे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।